यार आज हम सीखेंगे कि स्नेक पजल या snake cube या rubiks snake को सॉल्व कैसे करते हैं। माना जाता है कि अगर ये बॉल शेप में हो, जिस शेप में ये इस वक्त है, तो भाई ये सॉल्व माना जाता है। तो आज हम बॉल ही बनाना सीखेंगे। मैंने असल में कल एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था और पूछा था कि भाई कुछ आइडियाज़ दो वीडियोस के लिए, तो यार कुछ ऐसे आइडियाज़ मिले कि भाई rubiks snake तुम बनाते थे। फिर मुझे याद आया वाकई यार मेरे चैनल की इनिशियल लेवल की जो ग्रोथ थी वो rubiks snake से ही हुई थी। तो क्यों ना आज चार साल बाद दोबारा एक ट्यूटोरियल बनाया जाए जिसमें मज़ीद इसको आसान करके समझाया जाए कि भाई इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आप इसको स्क्रैम्बल मान सकते हो, ठीक है। ये इस तरह का कुछ दिखता है। मैं आपको बता दूं, आपने स्टार्ट इस तरफ से करना है, मतलब इस तरफ से नहीं, वाइट वाली साइड से नहीं, आप लोगों ने इस तरफ से स्टार्ट करना है। और ये कुछ ऐसा हो, इस तरह नहीं होना चाहिए, ये वाला एरिया नीचे हो। अब मैं आपको यहाँ पे दो चीज़ें बताना चाहता हूँ, इसकी भी नोटेशंस हैं। हाँ, अगर मैं इस छोटे ट्रायंगल में इसको बोलूँगा, ठीक है, अगर मैं इस ग्रीन ट्रायंगल को या ग्रीन पीस को दूर करता हूँ तो इसको हम बोलेंगे कि हमने इसको दूर कर दिया, पीस को दूर कर दिया। और अगर मैं इसी पीस को अपने तरफ करता हूँ, इस तरफ, तो हम बोलेंगे हमने इस पीस को अपने पास कर दिया। बस ये दो नोटेशन है, जिसको समझ आ गई कमाल है। और अब शुरू करते हैं। बेसिक स्ट्रैटेजी की अगर तुम लोगों को समझ आ जाएगी तो पूरे ट्यूटोरियल की समझ आ जाएगी। सबसे पहले तीन स्टेप्स जो हैं वो ये हैं। सबसे पहले हमने यहाँ से होल्ड करके इस वाले इस पीस को दूर कर देना है। इसके बाद ये वाले ग्रीन पीस को, ये वाले ग्रीन पीस को जब हम अपने पास करेंगे तो ये पीछे वाला सारा हमारे पास आ जाएगा, इस तरह इसको अपने पास कर देना है। अब हमने होल्डिंग पोजीशन चेंज करनी है, हमने कुछ इस तरह होल्डिंग पोजीशन कर देनी है, यानी कि ये जो चीज़ है ये ऐसे है, मतलब ऐसे था तो हमने इस वाली चीज़ को डाउन कर देना। और ये अब अब यहाँ से स्ट्रैटेजी शुरू होती है, गौर करना, ये ऐसे है, ऐसे, तो हमने यहाँ पे भी ऐसे बनाना है, सिर्फ सेम ऐसा। तो हम जब इस वाले पीस को एक दफ़ा घुमाएंगे, इस वाले पीस को घुमाएंगे तो देखो ये भी ऐसा हो गया, ये भी ऐसा हो गया। और अब अगले दो मूव्स अगर तुम लोगों को समझ आ जाते हैं तो सेम वही मूव्स हमने बार बार रिपीट करते जाने हैं, क्योंकि अब हमने इन दोनों को आपस में अटैच करना है। तो अगर हमने इसको इससे अटैच करना है तो ये हमारे पास है, ये दूर नहीं है। तो हम इस पीस को अपने पास करेंगे, देखना, इस पीस को पास करेंगे, पास कर लिया, और ये वाले पीस को, ये वाले पीस को अपने से दूर करेंगे। जब ये दूर हो जाएगा तो ये दोनों अटैच हो जाएंगे कुछ इस तरह। अब सेम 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 मूव्स हमने करते रहने, ये बॉल की दो साइड्स बन गई हैं आप कह सकते हो। अब सेम मूव्स हम थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेंगे, ऐसे कर लेंगे, हमारी मर्जी है, हम इसको पीछे से सॉल्व करना चाहे, कहाँ से सॉल्व करना चाहे, सारी हमारी मर्जी है। लेकिन इतना कर लेने के बाद हमने सबसे पहले सेम ऐसी कंडीशन इसकी बनानी है जैसे ये है, यानी कि एक दफ़ा इसको ऐसे घुमाएंगे तो वो भी सेम ऐसी कंडीशन में आ जाएगा। अब हमने इसको इससे अटैच करना है, यानी दूर वाले से, तो हम एक दफ़ा इस वाले पीस को दूर करेंगे और इस वाले पीस को पास करेंगे।
और अब इन दोनों को आपस में कुछ ऐसे ट्विस्ट करके अटैच कर देंगे। और मैंने कहा था जब हमारा इतना हो जाए तो हमने इस तरह का बनाना है, तो यहाँ भी हम सेम इस तरह का बनाएंगे। और ये हमारा चारों की तरफ तर, चारों की तरह बन गए, इन तीनों की तरह ये चार हमारे बन गए, यानी एक साइड हमारी कंप्लीट होने लगी है। तो अब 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 क्योंकि हमने इसके साथ अटैच करना है ना, तो जब इधर अटैच करना है दूर वाले के साथ, तो एक दफ़ा इसको दूर भेजेंगे और साथ एक सेकेंड, और साथ वाले को अपने पास पकड़ लें, अपने पास कर लेंगे इस तरह। और अब इन दोनों को आप लोगों को पता हम ऐसे अटैच कर सकते हैं। और मैंने कहा था कि जब अटैच कर लें तो हमने इस शेप में लेकर आना, तो दोबारा इस शेप में लेकर आएंगे। अब यहाँ से कुछ चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती हैं, लेकिन अगर तुम लोग मेरी वीडियो देख रहे हो तो तुम लोगों को पता है यहाँ कॉम्प्लिकेशंस का कोई काम नहीं है। अब हमने इसको इसके साथ अटैच करना है, तो जब हमने ये पास वाले के साथ अटैच करना तो इस पीस को हम एक दफ़ा पास लेकर आएंगे और साथ वाले पीस को एक दफ़ा दूर ले जाएंगे कुछ इस तरह, और इन दोनों को अटैच कर देंगे बड़े मज़े से। क्योंकि अब लास्ट का ज़रा सा बचा है, तो यहाँ से तुम लोगों को स्ट्रैटेजी को भूल जाना चाहिए और याद कर लेना चाहिए कि यहाँ से हम करेंगे क्या। यहाँ से याद कर लो, हम सबसे पहले इस पीस को दो दफ़ा घुमाएंगे, इस वाइट पीस को, ये देखना, एक और दो, दो दफ़ा घुमा दिया। अब अब लास्ट के दो मूव्स रह गए हैं, लास्ट के दो मूव्स। अगर ये तुम लोगों ने याद कर लिए तो सारा पजल तुम लोगों को याद हो गया। ये वाला जो पीस है तुम लोगों ने इसको क्लॉकवाइज घुमाना है, इस इस ग्रीन पीस को क्लॉकवाइज, जैसे you move करते हैं, एक दफा क्लॉकवाइज घुमाया। अब इस पीस को तुम लोगों ने एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, ये जो ग्रीन है ये वाला यहां पे रहते ही, और तुम लोगों का सॉल्व, क्योंकि लास्ट का दो मूव्स हैं तुम लोगों के। अगर तुम लोग ऐसे करोगे तो ये इससे अटैच हो जाएगा, और इसको पकड़ के ऐसे करोगे तो ये इससे अटैच हो जाएगा। और लास्ट तो मूव देख के ही कोई भी समझ सकता है हमारा बॉल बन चुका है। I hope ये छोटा सा ट्यूटोरियल तुम लोगों की मदद करेगा इसको सॉल्व करने में और अपने दोस्तों को इंप्रेस वगैरह करने में। बॉल पजल या रूबिक्स बॉल या snake cube, अगर तुम लोग इस पे मज़ीद वीडियोस चाहते हो तो मुझे कमेंट करना। मुझे बहुत मज़ा आया ये वीडियो बनाने में, मैं पुराने दौर में चला गया यार। चार साल पहले हम इस पे वीडियोस बनाया करते थे, तो अब भी बना सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और मैं मज़ीद आसान करता रहूँगा वक्त के साथ इन चीज़ों को। बाकी अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट करना, चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ बने बेल आइकन को दबा दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, गुड बाय।